आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हमारे अगले पार्ट पर LCM और HCF का। तो इस पार्ट में हम लगभग प्रैक्टिस करेंगे, बीच में एक कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। उस कंसेप्ट के आधार पे हम LCM और HCF के दोनों के जो सवाल मिक्स आते हैं उनको यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको पूरा देखना है शुरू से लेकर आखिरी तक। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा आपकी फोन पर, कह रहा है कि तीन संख्याएं जो सह अभाज्य हैं और पहले दो संख्याओं का गुणनफल पांच सौ इक्यावन है और अंतिम दो संख्याओं का गुणनफल एक हजार तिहत्तर है, तो तीनों संख्याओं का योग क्या होगा। कह रहा है कि तीन संख्याएं हैं जो कि को प्राइम है, यानी सह अभाज्य का मतलब क्या दोस्तों, को प्राइम है। उनमें पहली दो का मल्टीपल तो पांच सौ इक्यावन है और अंतिम दो का मल्टीपल एक हजार तिहत्तर है, तो तीनों संख्याओं का योग पूछा है। तो सबसे पहले आप अगर आप मैं बताना चाहूंगा आपको कि भाई को प्राइम नंबर क्या होते हैं, यानी सह अभाज्य। ऐसी दो संख्याएं या दो से ज्यादा संख्याएं जिनमें कुछ भी कॉमन नहीं होता, वो सारी की सारी को प्राइम कहलाती हैं। जैसे मान लीजिए मैं बात करूं चार और पांच की, तो क्या चार और पांच, चार और पांच में क्या कुछ भी कॉमन है? नहीं, तो ये क्या है, को प्राइम है। <clears throat> या दूसरी भाषा में ये कह सकते हैं कि ऐसी संख्याएं जिनका HCF एक होता है, या हम ये कहें कि ऐसी संख्याएं जिनमें एक के अलावा कुछ भी कॉमन ना हो वही को प्राइम होती हैं। चार और पांच का HCF की बात करें, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की, तो दोस्तों एक बनता है। इसी प्रकार मैं बात करना चाहूं पांच व सात की, तो ये भी आपस में क्या है दोस्तों, को प्राइम है। बात करें तीन संख्याएं जो को प्राइम है, मान लीजिए पांच, सात और ग्यारह, क्या इनमें कुछ भी कॉमन है? नहीं है। जैसे मैं बात करना चाहूं ग्यारह, सत्रह और उन्नीस, क्या इनमें कुछ भी कॉमन है? नहीं, तो ये भी आपस में क्या है, को प्राइम है। जैसे मैं बात करना चाहूं उनतीस, इकतीस और सैंतीस, क्या इनमें कुछ भी कॉमन है दोस्तों? नहीं, तो ये भी आपस में क्या है दोस्तों, को प्राइम है। लेकिन मैं बात करना चाहूं पंद्रह, अठारह और इक्कीस, क्या ये को प्राइम है दोस्तों? नहीं, क्योंकि इनमें एक के अलावा एक संख्या और कॉमन है, तीन भी कॉमन है। बात आगे समझ में? यानी ऐसी संख्याएं जिनमें एक के अलावा कुछ भी कॉमन ना हो, अर्थात ऐसी संख्याएं जिनका HCF हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एक होता है, ऐसी संख्याएं आपकी को प्राइम नंबर कहलाती हैं। पहली चीज तो ये क्लियर हुई। अब कह रहा है कि तीन को प्राइम नंबर हैं, इनमें पहली दो का मल्टीपल पांच सौ इक्यावन है, अंतिम दो का मल्टीपल कह रहा है कि एक हजार तिहत्तर है। तो देखिए दोस्तों, मान लेते हैं कि तीनों संख्याएं जो को प्राइम है वो इस प्रकार से हैं, ए बी व सी। सवाल के अकॉर्डिंग दे रखा है कि ए गुणा में बी बराबर कितना है भाई, पांच सौ इक्यावन है, और बी गुणा में सी बराबर कह रहा है कि एक हजार तिहत्तर है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना होगा दोस्तों, पहले तीनों संख्याएं, तभी तो उनका जोड़ ज्ञात करेंगे दोस्तों। तो देखिए हम यहाँ पे चेक करते हैं कि पाँच सौ इक्यावन कौन सी संख्याओं से भाग जाता है। तो ये दो से भी भाग नहीं जाता, ये तीन से भी भाग नहीं जाता, ये चार से भी नहीं जाता भाई, पाँच से भी नहीं जाता, छह से भी नहीं जाता, सात नहीं, आठ नहीं, नौ नहीं, दस नहीं जाता, ग्यारह से नहीं जाता, बारह से नहीं जाता, तेरह से नहीं जाता। इस प्रकार अगर हम चेक करते हुए चलेंगे तो ये सवाल आपको टेढ़ा लग जाएगा, बहुत ही महंगा पड़ जाएगा ये सवाल। इसलिए क्या करना है, ऐसी संख्याओं के लिए दूसरा मेथड आपको यूज करना है फाइंड आउट करने के लिए। वो क्या है दोस्तों, देखिए ये तो बात सही है कि ये तीनों ही संख्याएं क्या है, प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्याएं हैं, और ऐसी अभाज्य जो आपस में क्या है, को है, यानी सह है। बात आ रही समझ में? तो आपको क्या करना है, आपको अभाज्य संख्याएं ढूंढनी है। हम क्या कर रहे हैं, भाज्य और अभाज्य दोनों को चेक कर रहे हैं। तो आपको अभाज्य ढूंढनी है, लेकिन अभाज्य ढूंढने के लिए भी अलग मेथड है। वो क्या है दोस्तों कि आपको क्या करना है, पांच सौ इक्यावन जैसी संख्या दे रखी है भाई, <clears throat> सॉरी, तो पांच सौ इक्यावन के पास में, पांच सौ इक्यावन के नजदीक परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है जो किसी प्राइम नंबर का है। पांच सौ इक्यावन के नजदीक वो परफेक्ट स्क्वायर ढूंढना है जो किसी प्राइम नंबर का हो। तो आपको पता है पांच सौ इक्यावन के नजदीक पांच सौ उनतीस होता है जो कि तेईस का स्क्वायर है। बस यस और नो भाई, तेईस का स्क्वायर कितना होता है, पांच सौ उनतीस। तो हम क्या करेंगे, पांच सौ इक्यावन को तेईस से चेक करेंगे। क्या पांच सौ इक्यावन तेईस से भाग जाता है दोस्तों? बिल्कुल नहीं जाता। तो आपको क्या करना है, इस तेईस से नीचे आना है। अब तेईस से छोटा प्राइम नंबर क्या है दोस्तों, उन्नीस। तो हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये संख्या उन्नीस से भाग जा रही है। अगर उन्नीस से भाग देंगे तो उन्नीस से अगर इसको डिवाइड करेंगे तो उन्नीस दूनी अड़तीस, ठीक है, और उन्नीस निमा एक सौ इकसठ, <clears throat> सॉरी एक सौ इकहत्तर, ठीक है दोस्तों। तो उन्नीस गुणा में उनतीस करेंगे तो पांच सौ इक्यावन आ जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार अगर एक हजार तिहत्तर को देखें तो इसके नजदीक प्राइम नंबर का स्क्वायर कौन सा है जो कि परफेक्ट है। तो आप कहेंगे सर नौ सौ इकसठ स्क्वायर होता है इकतीस का। नौ सौ इकसठ स्क्वायर किसका है दोस्तों, इकतीस का। लेकिन हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इकतीस से तो ये भाग नहीं जाएगा, इकतीस से संख्या नहीं कटेगी दोस्तों। तो आपको क्या करना है, इकतीस से जस्ट छोटा चलना है भाई। तो इकतीस से छोटा प्राइम नंबर क्या है दोस्तों, उनतीस। तो हम उनतीस से भाग देंगे। तो जब आप इसको उनतीस से भाग देंगे तो उन्नीस दो, उनतीस दूनी अट्ठावन, उनतीस तीस सतासी गुणा में तीन करेंगे, फिर बचेगा उनतीस सात, तो उनतीस गुणा में सात करेंगे, यानी उनतीस गुणा में सैंतीस करेंगे तो आपका एक हजार तिहत्तर निकल के आ जाता है। ठीक है दोस्तों, वैसे भी अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि ए और बी का मान तो ए गुणा में बी बराबर उनतीस है, आप देख पा रहे हैं बी तो दोनों जगह कॉमन है, तो बी का मान यहाँ कितना होना चाहिए था उनतीस, वहां भी उनतीस ही आ रहा है। उनतीस गुणा में कितना दोस्तों सैंतीस, यानी ए का मान देखें तो यहाँ पे उन्नीस है, बी का मान देखें तो उनतीस है और सी का मान देखें तो सैंतीस है। ये तीनों संख्याएं हैं जो आपस में क्या है दोस्तों को प्राइम है। क्या है दोस्तों आपस में को प्राइम है। इनमें पहली दो का मल्टीपल तो पांच सौ इक्यावन है, अंतिम दो का मल्टीपल आपका एक हजार तिहत्तर है। सवाल यह है कि इन तीनों का योग क्या होगा, तो दोस्तों नौ नौ अठारह सात पंद्रह, ठीक है दोस्तों पिचासी। सवाल का आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों 85, ऑप्शन सी आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि यह सवाल आपको समझ में आया होगा बहुत अच्छे तरीके से। चलिए, अगर नहीं आया, थोड़ा सा कम समझ में आया तो रिपीट करके आप देख लेंगे। <clears throat> अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है कि कह रहा है कि विभाजन विधि द्वारा दो संख्याओं के एचसीएफ ज्ञात करने में चार क्रमिक भागफल क्रम से चार तीन छह पांच है और अंतिम भाजक अगर बारह है तो संख्याएं क्या होंगी। हमने आपको जब एचसीएफ को स्टार्ट किया था पिछले पार्ट में मेरे ख्याल से, तो उसमें मैंने आपको एचसीएफ का डिटेल बताया था। पहला जो हमारा एचसीएफ का बेसिक पार्ट है उसमें मैंने आपको बताया था एचसीएफ ज्ञात करने की विधि कौन सी है, कैसे ज्ञात किया जाता है, उसमें एक भाग विधि मैंने आपको बताई थी। तो भाग विधि से आपको एचसीएफ निकालना नहीं होता। जैसे एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है एचसीएफ का, तो एचसीएफ निकालने के लिए आपको भाग विधि का प्रयोग नहीं करना, लेकिन भाग विधि पर क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो क्वेश्चन करें कि विभाजन विधि द्वारा दो संख्याओं के एचसीएफ ज्ञात करने में चार क्रमिक भागफल क्रम से चार तीन छह पांच हैं और अंतिम भाजक बारह है, तो संख्याएं क्या होंगी। जैसे मान लीजिए दोस्तों दो संख्याएं हैं तीन सौ छह और तीन सौ इक्यानवे। अगर मुझे इनका एचसीएफ ज्ञात करना है भाग विधि से, तो मैं कैसे करूंगा दोस्तों, जो बड़ी संख्या है उसको ही अंदर लूंगा और बाहर जो छोटी संख्या उससे जस्ट छोटी संख्या उससे भाग दूंगा। तो तीन सौ छह गुणा में एक बराबर तीन सौ छह आएगा दोस्तों। अब यहां से क्या निकालेंगे, इससे से निकालेंगे तो कितना बचेगा दोस्तों पिचासी। अब पिचासी यहां आ जाएगा और ये तीन सौ छह कहां चला जाएगा, अंदर चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखो यहाँ पांच से चार अंठे नहीं, तीन से जाएगा, तीन पंजे पंद्रह सल पाई, एक तीन अंठे चौबीस और एक पच्चीस असल यानी पच्चीस, छह में पांच गई एक दोस्तों, दस में पांच गई पांच दोस्तों। अब इक्यावन को भाग देंगे किससे दोस्तों, पिचासी में। ठीक है दोस्तों, तो इक्यावन से जाएगा एक बार जाएगा दोस्तों, इक्यावन में भाग देंगे तो एक बार जाएगा, तो पांच में गई चार, आठ में पांच गई तीन, चौंतीस, चौंतीस से अब आगे देंगे किसको भाई, इक्यावन को, तो ये भी एक बार जाएगा, ये चौंतीस से देंगे तो ग्यारह में चार गई सात, ठीक है, और चार में तीन गई एक, यहाँ पे बचेगा सत्रह और यहाँ पे क्या जाएगा दोस्तों चौंतीस। अब सत्रह का भाग देंगे चौंतीस में तो सत्रह दूनी कितना दोस्तों चौंतीस, यानी तब तक हम भाग देते जाते हैं जब तक कि क्या ना आ जाए, जीरो आ जाए। ठीक है दोस्तों, यही विधि है भाग विधि दोस्तों। तो मैंने आपको बताया जो कि अंतिम भाजक है, लास्ट आपका जो डिवाइडर है, जो अंतिम भाजक है, अंतिम भाजक है वही क्या कहलाता है दोस्तों, एचसीएफ होता है, यानी सत्रह। अगर मैं बात करना चाहूं तीन सौ छह और तीन सौ इक्यानवे का एचसीएफ क्या होगा दोस्तों, तो क्या होगा, जो अंतिम भाजक होता है वही आपका एचसीएफ होता है। और ये क्या है दोस्तों, सक्सेसिव कोशेंट यानी क्रमागत भागफल है। अब आपको अंतिम भाजक दे दिया जाए और क्रमागत आपको दे दिए जाए यहां पे भागफल, तो आपसे संख्याएं पूछे तो क्या नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते हैं भाई। सत्रह गुणा में दो करेंगे तो चौंतीस आएगा। अब ये चौंतीस यहां पे आ जाएगा, चौंतीस का मल्टीप्लाई एक से चौंतीस से कम चौंतीस प्लस में सत्रह करेंगे तो इक्यावन आ जाएगा। इसी प्रकार इक्यावन आगे यहां चला जाएगा, इक्यावन गुणा में एक प्लस में चौंतीस करेंगे तो पिचासी आ जाएगा। भाई भाजक गुणा में शेषफल प्लस में से भाजक गुणा में भागफल जमा में शेषफल करते हैं तो बीच वाली संख्या यानी भाज्य आपका निकल कर आ जाता है। इसी प्रकार आप पिचासी गुणा में तीन प्लस में इक्यावन करेंगे तो तीन सौ छह आएगा। अब तीन सौ छह यहां जाएगा तो तीन सौ छह गुणा में एक प्लस में पिचासी करेंगे तो आपकी दूसरी संख्या पे निकल के आ जाती है दोस्तों। ठीक इसी प्रकार से सवाल आपसे पूछा गया है कि दो अभाज्य संख्या हैं, उनको विभाजन विधि द्वारा सोल्व किया गया, अंतिम भाजक दे रखा है और क्रमागत आपको भागफल दे रखे हैं। देखिए दोस्तों हम क्या करते हैं, पहला जो भागफल दे रखा है भाई यहां पे चार दे रखा है, फिर दूसरा जो भागफल दे रखा है वो दोस्तों तीन दे रखा है, फिर अगला जो भाजक दे रखा है दोस्तों फिर छह दे रखा है, और अंतिम जो भागफल है दोस्तों कितना, यानी सॉरी भागफल है ये क्या दे रखा है दोस्तों, पांच दे रखा है। अंतिम जो दे रखा है कितना दे रखा है दोस्तों, पांच दे रखा है। ऐसे तो करते हैं हम, ये पांच है और आपका दे रखा है अंतिम भाजक, तो अंतिम भाजक क्या है दोस्तों, बारह। ठीक है भाई, और शेष कितना दे रखा है, जीरो। भाई अंतिम भाजक का मतलब जब तक हमने भाग दिया होगा जब तक जीरो ना आ जाएगा, यस और नो। तो यहाँ पे अगर बारह है, अंतिम भाजक अगर बारह है और यहाँ पे अंतिम भागफल अगर पांच है तो यहाँ पे क्या रहा होगा शेष, जीरो। अब मैं आपसे पूछना चाहूं कि ये संख्या क्या रही होगी, तो भाजक गुणा में शेषफल, भाजक गुणा में भागफल जमा में शेषफल, तो बारह गुणा में पांच करें कितना आएगा दोस्तों, साठ। अब आपको पता है अगर ये संख्या मुझे निकालनी है तो यहां पे सबसे पहले क्या आएगा दोस्तों, साठ आएगा। ठीक है, अब साठ गुणा में छह प्लस में बारह तो ये संख्या निकल के आ जाएगी। तो साठ गुणा में छह करेंगे तीन सौ साठ आएगा, तीन सौ साठ में बारह ऐड करेंगे तीन सौ बहत्तर, यानी ये संख्या तीन सौ बहत्तर रही होगी। बात आ गई समझ में। अब तीन सौ बहत्तर चला जाएगा यहां पे, ठीक है, तीन सौ बहत्तर गुणा में तीन जमा में साठ करेंगे तो तीन सौ बहत्तर गुणा में तीन करेंगे तो तीन दूनी छह, तीन सत इक्कीस, तीन तीन नौ दो ग्यारह। ठीक है दोस्तों, ग्यारह सौ सोलह में ग्यारह सौ सोलह में साठ जोड़ेंगे तो यहां पे आ जाएगा ग्यारह सौ छिहत्तर। अब यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों, ग्यारह सौ छिहत्तर। अब ऑप्शन में देखिए ग्यारह सौ छिहत्तर कौन से में दे रखा है, ऑप्शन डी में। तो अगर एक संख्या ग्यारह सौ छिहत्तर है तो दूसरी क्या आ जाएगी दोस्तों, पचास छिहत्तर आपका, यानी एक संख्या ग्यारह सौ छिहत्तर है और दूसरी क्या है दोस्तों, पचास छिहत्तर है दोस्तों। इस प्रकार से आप इन सवालों को सोल्व कर पा रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, तो मैं आशा करता हूं कि ये सवाल आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो आप रिपीट करके देखेंगे।
ठीक है भाई, अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल भी सेम इसी प्रकार का है, कह रहा है कि यदि विभाजन विधि द्वारा दो संख्याओं का HCF ज्ञात करने पर अंतिम भाजक 17 है और भागफल क्रमशः 1, 11 और 2 प्राप्त होते हैं, तो उन दोनों संख्याओं का योग क्या होगा। अब यहां पे संख्याओं का हिंट नहीं है, संख्याओं का योग दे रखा है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए सबसे पहले कह रहे हैं भाजक विधि, तो एक यहां पे पहला भागफल 1 दे रखा है, दूसरा भागफल आपको 11 दे रखा है और तीसरा भागफल आपको 2 दे रखा है, और अंतिम भाजक क्या दे रखा है दोस्तों, अंतिम भाजक 17 दे रखा है। तो यहां पे शेषफल क्या रहा होगा, 0। अब देखो 17 गुणा में 2 करें प्लस में 0 करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, 34। अब 34 यहां पे आ जाएगा, 34 गुणा में 11, 11 चौक चौवालीस असल पाई 4, 11 33 और 4 37 दोस्तों, 374 प्लस में 17, ठीक है दोस्तों, तो कितना आएगा 391, सॉरी यहां पे कितना जाएगा 391 जाएगा। अब ये 391 यहां पे जाएगा, 391 कम 391 प्लस में 34, तो यहां पे संख्या जाएगी 5 9 3 12, 425। यानी पहली संख्या की बात करें तो 391 है, दूसरी 425 है, दोनों का योग पूछा है तो 5 और 1 6 दोस्तों, 9 और 2 11, 816, दोनों संख्याओं का योग कितना आएगा दोस्तों, 816 आएगा। ठीक है भाई, तो यहां पे ये है इस सवाल को सोल्व करने का तरीका दोस्तों। ठीक है, आइए दोस्तों एक छोटा सा कंसेप्ट यहाँ पे हम देखेंगे और फिर उसके बाद कंसेप्ट पर आधारित सवालों को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो कंसेप्ट देखते हैं दोस्तों। मैंने आपको पिछले पार्ट में बताया था कि यदि, यदि दो संख्याओं का, यदि दो संख्याओं का HCF अगर कैपिटल एच है, मान लीजिए दो संख्याएं हैं, उनका HCF हमने बड़ा एच मान लिया, यानी कैपिटल एच मान लिया, तो मैंने आपको बताया था कि वो संख्याएं क्या होंगी दोस्तों, एच एक्स और एच वाई होंगी, एच एक्स और एच वाई होंगी, एच एक्स और एच वाई होंगी। जहां पे मैंने बताया था कि एक्स और वाई आपस में क्या होंगे दोस्तों, को प्राइम नंबर होंगे। एक्स और वाई आप में आपस में क्या होंगे दोस्तों, को प्राइम नंबर होंगे। जैसे मान लीजिए मैं कहना चाहूं कि भाई 40 और 50 का एच से बताइए, तो आपको पता है 40 का मतलब 10 गुणा में 4, 40 का मतलब 10 गुणा में 4 और 50 का मतलब 10 गुणा में 5। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि 10 तो दोनों में कॉमन है, तो ये क्या है दोस्तों, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, ये तो आपका HCF हो जाएगा। इसके अलावा जो ये 4 और 5 बचा ये आपस में क्या है, को प्राइम है, तो ये क्या है दोस्तों, एच है और ये एक्स और वाई है, तो एक्स और वाई आपस में क्या है दोस्तों, को प्राइम नंबर है। बात आगे समझ में, यदि दो संख्याओं का HCF अगर कैपिटल H है तो वह संख्याएं होंगी एच एक्स और एच वाई। दो संख्याओं का HCF यदि कैपिटल H है तो वो दोनों संख्याएं क्या होंगी, एच एक्स और एच वाई। अब एक बात तो क्लियर होती है, अगर यहां से मैं एलसीएम निकालना चाहूं, यदि मैं यहां पे एलसीएम निकालना चाहूं दोस्तों, इन संख्याओं का एलसीएम, आपको पता है एक संख्या एच एक्स है और एक संख्या क्या है भाई, एच वाई है। एलसीएम निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो दोनों में कॉमन है वो तो हम लेंगे ही लेंगे, यानी एच लेंगे गुणा गुणा। अब आपको पता है एलसीएम में जो कॉमन होता है वो तो लेते ही लेते हैं, इसके अलावा जो एक्स्ट्रा बच जाता है उसको भी हम यहाँ पे पिकअप करते हैं। तो ये हो जाएगा एच गुणा में एक्स गुणा में वाई, यानी मैं अगर इनके एलसीएम की बात करूं तो आप कहेंगे सर हो जाएगा एच एक्स और वाई दोस्तों, ठीक है। अगर दोस्तों इन संख्याओं के मैं एडिशन की बात करूं, इनके सम की बात करूं, इनके सम की बात करूं तो सम आप कर रहे होंगे एच एक्स प्लस में H Y, H X plus में एच वाई दोस्तों, इसको हम लिख सकते हैं एच कॉमन आ जाएगा, एच इंटू एक्स प्लस में वाई दोस्तों, यस और नो। इसी प्रकार अगर इनका सब्ट्रैक्शन करें यानी घटा करना चाहें, सब सबट्रैक्शन दोस्तों याद रखेंगे, तो H X minus H Y, इसको हम लिख सकते हैं एच गुणा में इंटू एक्स माइनस वाई, लिख सकते हैं नहीं लिख सकते दोस्तों। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। आपको पता है इनका एचसीएफ क्या होगा, एचसीएफ होगा दोस्तों एच होगा। यानी मैं ये कहना चाहता हूं कि एच क्या है दोस्तों, इनका जो एच क्या है ये हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। ये क्या है दोस्तों, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आपको पता है पहली संख्या में भी मौजूद है, ये दूसरी संख्या में भी मौजूद है, ठीक है दोस्तों। और यही हाईएस्ट फैक्टर दोस्तों इनके एलसीएम का भी फैक्टर है, ये इनके सम का भी फैक्टर है, यानी संख्याओं का जो एडिशन होगा उसमें भी ये एच मिलेगा आपको, और संख्याओं का अगर सब्ट्रैक्शन करेंगे तो उसमें भी एच आपको मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर मान लीजिए <clears throat> मान लीजिए यहां पे आपको पता है एचसीएफ आपको पता है एक्स है और एलसीएम आपको पता है एच एक्स वाई है। अगर मैं एचसीएफ गुणा में एलसीएम करना चाहूं तो एचसीएफ होगा एच गुणा में एच एक्स वाई, तो आप कहेंगे सर ये हो जाएगा H square X Y, yes और नो। अगर दोनों संख्याओं का एचसीएफ दोस्तों मान लीजिए एच है और एलसीएम है एच एक्स वाई, तो अगर मैं एलसीएम और एचसीएफ का मल्टीप्लाई करूंगा तो दोस्तों हो जाएगा एच स्क्वायर एक्स वाई। वहीं अगर दोस्तों मैं दोनों संख्याओं का गुणा करना चाहूं, यानी multiplication of the both numbers, यानी संख्याओं का गुणा करना चाहूं, संख्याओं का गुणा अगर मैं करना चाहूं, प्रोडक्ट करना चाहूं, तो पहली संख्या है एच एक्स, दूसरी है एच वाई। तो एच एक्स गुणा में एच वाई करेंगे दोस्तों, तो गुणा कर रहे हैं तो यहां पे क्या जाएगा दोस्तों, एच स्क्वायर एक्स वाई दोस्तों। बात आ रही समझ में? तो यहां पे हम क्या देख पा रहे हैं कि दोनों संख्याओं का जो प्रोडक्ट है, संख्याओं का जो गुणनफल है, वो बराबर है उनके LCM और HCF के मल्टीप्लीकेशन के। इसी चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि पहली संख्या, इसी चीज को हम लिख सकते हैं भी पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर है LCM इंटू HCF. इतनी बात समझ में आई दोस्तों? अगर पहली संख्या और दूसरी संख्या को गुणा करते हैं तो जो प्रोडक्ट आएगा वो बराबर आता है संख्याओं के HCF और LCM के गुणनफल के। ठीक है दोस्तों, वहीं दोस्तों अगर मैं इन दोनों संख्याओं का रेशियो निकालना चाहूं तो रेशियो कैसे निकालेंगे दोस्तों? अनुपात अगर मैं निकालना चाहूं तो अनुपात होगा भाई H X ratio H Y. तो आप यहां पे देख पा रहे हैं कि एच तो दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या दोस्तों, एक्स अनुपात वाई दोस्तों। इसका मतलब ये होता है, और एक्स और वाई क्या होता है दोस्तों, आपस में को प्राइम नंबर होते हैं। यानी अगर दो संख्याएं हैं HCF, उनका अगर एच है तो उनका जो रेशियो होगा वो एक्स और वाई होगा, यानी को प्राइम नंबर के बराबर ही होगा। अगर इनमें से एच निकाल देंगे तो बचेगा क्या, एक्स और वाई, तो इनका रेशियो एक्स और वाई के बराबर ही होगा दोस्तों। बात आ गई समझ में? इसी प्रकार ये जो h है दोस्तों, ये संख्याओं के HCF में भी मौजूद रहेगा, ये इनके LCM में भी मौजूद रहेगा, ये इनके जोड़ में भी मौजूद रहेगा, ये इनके घटा में भी मौजूद रहेगा। बात आ गई समझ में दोस्तों? इसके अलावा हमने क्या देखा कि पहली संख्या गुणा में दूसरी संख्या बराबर होती है संख्याओं के LCM गुणा में HCF के। फिर यहाँ पे हमने देखा अनुपात है एच एक्स अनुपात एच वाई, तो एच तो कैंसिल हो गया, बचेगा क्या दोस्तों, एक्स अनुपात वाई। यानी जो संख्याओं का अनुपात है वो उन दो को प्राइम नंबर्स के बराबर होता है जो फैक्टर h को निकालने के बाद बचती हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो ये छोटे से कंसेप्ट हैं, ये आप इनको स्क्रीनशॉट ले लेंगे या अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे दोस्तों। ठीक है, आइए अब इन्हीं पर आधारित हम अगले सवाल डिस्कस करेंगे जो कि आप फटाफट से उन सवालों को सोल्व कर पा रहे होंगे। तो आइए दोस्तों, जो अभी हमने कंसेप्ट देखा है, आगे जितने भी सवाल आएंगे वो इन कंसेप्ट पर आधारित आएंगे दोस्तों। ठीक है, तो लेते हैं पहला सवाल, यानी अगला जो सवाल है इस कंसेप्ट पर आधारित पहला सवाल है। कह रहा है कि दो संख्याओं का योग 1215 है। दो संख्याएं हैं, उनका योग कितना है दोस्तों, 1215, और उनका HCF 81 है। दो संख्याएं हैं, उनका जो योग है 1215 है और उनका जो HCF है वो इक्यासी है, तो ऐसी संख्याओं के कितने युग्म संभव हैं? ठीक है दोस्तों, ये जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं C H S L, M T S, C G L pre, C P O pre, C G L mains में भी आते हैं, ये आपके DELHI POLICE में भी आ सकते हैं, NTPC में भी आ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये एक हार्ड सवाल नहीं है, ये नॉर्मली सवाल है, कंसेप्चुअल सवाल है ये दोस्तों, ये कहीं भी आ सकते हैं, क्योंकि NTPC में आपको पता है थोड़ी सी लेंथी सवाल आते हैं कैलकुलेटिव, तो उसमें भी आ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको हर टाइप को जानना जरूरी है। ठीक है, सवाल चाहे कोई भी आए लेकिन आपको उस टाइप जानना जरूरी है, कहीं अगर सवाल आए तो आपको ये आना चाहिए। ठीक है दोस्तों, कह रहा है कि दो संख्याओं का योग 1215 HCF अगर इक्यासी है, तो मैंने आपको बताया कि अगर HCF इक्यासी है दोस्तों तो संख्याएं क्या होंगी। मैंने अभी आपको बताया कि दो संख्याओं का अगर HCF H है तो संख्याएं क्या होंगी, एच एक्स और एच वाई। तो यहां पे अगर HCF दे रखा है इक्यासी आपको, HCF अगर इक्यासी दे रखा है तो संख्याएं होंगी इक्यासी एक्स और इक्यासी वाई दोस्तों, ये दो संख्या होंगी। और कह रहा है कि इनका जो योग है इक्यासी एक्स प्लस में इक्यासी वाई बराबर है 1215 के। यहां से इक्यासी कॉमन आ जाएगा दोस्तों, इक्यासी एक्स प्लस में वाई बराबर 1215 है। ठीक है दोस्तों, 1215 ही है, तो x प्लस में y करेंगे तो 1215 बटे में इक्यासी, ये जाएगा 15 बार। ठीक है दोस्तों, यानी x प्लस में y बराबर कितना आ गया भाई, 15। ये बात आ गई समझ में। यानी जो आप यहां पे 15 निकाला है ये क्या है दोस्तों, x और y का एडिशन। X और y क्या है दोस्तों, को प्राइम नंबर होते हैं, ये मैंने आपको पहले बता दिया। यानी ऐसी दो को प्राइम नंबर बताइए जिनका योग 15 होता हो। तो आपको को प्राइम नहीं, सबसे पहले वो दो संख्याएं बताइए जिनको जोड़ने पर 15 आता हो। तो आप कहेंगे सर पहली संख्या 1 और 14 हो जाएगी, फिर 2 और 13 हो जाएगी, फिर 3 और, अ, ग्यारह, सॉरी बारह, तीन और बारह हो जाएगा, 4 और यहां पे 11 हो जाएगा, 5 और 10 हो जाएगा, 6 और आपका 9 हो जाएगा, 7 और आपका 8 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से 1 और 14, 2 और 13, 3 12, 4 11, 5 10, 6 9 7 8, यही वो संख्याएं हैं जिनको जोड़ने पर 15 आता है। इससे आगे अगर आप जाएंगे तो दोस्तों इधर से रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा। भाई मैं 7 प्लस में 8 लिखूं या 8 प्लस में 7 लिखूं, बात तो बराबर ही है। तो आप यहां पे आगे जाएंगे, 8 प्लस में 7 करेंगे, फिर 9 प्लस में 6 करेंगे, तो यही तो चीजें रिपीट होंगी, तो आपको रिपीट नहीं करना। ठीक है दोस्तों, तो आप यहां पे देख पा रहे हैं कि ये सारी वो संख्याएं हैं जिनका योग करने पर 15 आता है, लेकिन हमें तो को प्राइम देखना है। तो आप देख पा रहे हैं कि 1 और 14 में कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी को प्राइम है। 2 और 13 में कुछ भी कॉमन नहीं है एक के अलावा, तो ये भी को प्राइम है। लेकिन क्या 3 और 12 को प्राइम है? नहीं।
इसके अलावा चार और ग्यारह भी आपस में क्या है दोस्तों, को प्राइम है। क्या पांच और दस को प्राइम है? नहीं। क्या छह और नौ को प्राइम है? नहीं। और सात और आठ यस को प्राइम है। तो आप देख पा रहे हैं कि ऐसे को प्राइम नंबर जिनका योग पंद्रह है वो कितने योग हैं दोस्तों, इनके कितने युग्म बन रहे हैं, एक दो तीन और चार। तो ऐसी संख्याओं के चार युग्म संभव हैं। कितने युग्म संभव हैं दोस्तों? ऐसी संख्याओं के युग्म चार संभव हैं। जब इन संख्याओं को जोड़ेंगे तो दो सौ, बारह सौ पंद्रह आएगा, और जब इन संख्याओं के HCF निकालेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, इक्यासी आएगा। ऐसी संख्याओं के चार युग्म संभव हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। ठीक है, बहुत ही आसान सवाल है, बस आपको थोड़ा सा कंसेप्चुअल आना चाहिए। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल भी सेम कंसेप्ट पर है, पिछले सवाल की तरह ही है। कह रहा है कि वो दो संख्याओं का गुणनफल ग्यारह हजार आठ सौ तीस है और उनका HCF तेरह है, तो ऐसी संख्याओं के कितने युग्म संभव हैं दोस्तों। तो देखिए यहां पे आपको दे रखा है HCF दोस्तों। अगर HCF दोस्तों तेरह है, अगर HCF तेरह है तो संख्याएं क्या होंगी दोस्तों, तो संख्याएं आप पता है जानते हैं तेरह एक्स और तेरह वाई हो जाएंगी। अब कह रहा है कि इनका जो गुणा है वो ग्यारह हजार आठ सौ तीस के बराबर है, तो तेरह एक्स गुणा तेरह वाई बराबर आपको पता है क्या हो जाएगा, ग्यारह हजार आठ सौ तीस। अब आपको ध्यान रखना है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एच एक्स गुणा में एच वाई होता तो क्या होता दोस्तों, एच स्क्वायर एक्स वाई होता, यानी तेरह का यहाँ पे स्क्वायर हो जाता है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, लेकिन आपको तेरह का स्क्वायर लिखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। अब यहां से आप एक्स इंटू वाई निकालेंगे तो दोस्तों ग्यारह हजार आठ सौ तीस बटे तेरह गुणा में तेरह, तेरह का स्क्वायर आएगा नहीं, तेरह गुणा में तेरह आएगा। और देखो यहां से तेरह से काटेंगे तो आएगा नौ सौ दस, तेरह नहीं में एक सौ सत्रह, तेरह कम तेरह, ठीक है दोस्तों, और जीरो। अब यहां पे काटेंगे तेरह सत्ते इक्यानवे और यहां पे जीरो आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, यानी सत्तर आ जाएगा। यानी x इंटू वाई बराबर निकल के आ जाता है सत्तर, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हुई। अब आपको वो दो प्राइम, आपको पता है एक्स और वाई क्या है, को प्राइम नंबर है, तो ऐसे को प्राइम नंबर के पेयर आपको देखने हैं जिनका मल्टीपल सत्तर आता हो। तो पहला जो पेयर है दोस्तों वो है एक गुणा में सत्तर, सत्तर एकम सत्तर भाई। इसके अलावा आता है दो गुणा में पैंतीस, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पांच से जाएगा, पांच से जाएगा, पांच एकम पांच, चौदह पंजे सत्तर दोस्तों, ठीक है भाई। इसके अलावा सात से जाएगा, सात गुणा में दस करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, सत्तर आएगा। क्या इसके अलावा कोई भी दो पेयर हैं जिनका मल्टीपल सत्तर आता हो? नहीं। तो ये चार पेयर हैं दोस्तों, यानी एक सत्तर, दो पैंतीस, पांच चौदह, सात दस। अब हम यहाँ पे चेक करते हैं कि क्या ये सारे के सारे को प्राइम है आपस में। तो आप देख पा रहे हैं एक सत्तर भी को प्राइम है, ये भी को प्राइम है, ये भी को प्राइम है, ये पांच और चौदह भी को प्राइम है, और सात और दस भी आपस में को प्राइम है, यानी अर्थात इनमें एक के अलावा कुछ भी कॉमन है नहीं है। तो कितने पेयर बन रहे हैं दोस्तों? चार। तो यहां भी पेयर कितने बन जाएंगे? चार युग्म यहां पे संभव है। ऐसी संख्याएं जिनका मल्टीपल 11830 है और जिनका HCF 13 है, ऐसी संख्याओं के चार पेयर संभव है। ठीक है दोस्तों, संख्याएं निकालना कहा जाए तो तेरह कम तेरह, तेरह से कारण में संख्याएं का यानी कितने पेयर, तो संख्याएं कौन कौन सी आप कहेंगे सर संख्या कौन सी होंगी, तो तेरह कम तेरह, एक तो संख्या आएगी तेरह, एक आएगी नौ सौ दस। ये वो संख्या है जिनका HCF तेरह आएगा और जिनका मल्टीपल ग्यारह हजार आठ सौ तीस आएगा। इसके अलावा तेरह दूनी छब्बीस और तेरह पंजे पैंसठ, तेरह तीन उनतालीस और छह पैंतालीस, चार सौ पचपन, छब्बीस और चार सौ पचपन, ये वो संख्या है जिनका HCF तेरह आएगा और जिनका मल्टीपल ग्यारह हजार आठ सौ तीस आएगा। इसी प्रकार आप आगे के पेयर निकाल सकते हैं। तो संख्याएं तो आपसे पूछी नहीं है, आपसे पेयर पूछे, तो पेयर कितने आ जाएंगे दोस्तों? चार आ जाएंगे। ठीक है भाई, तो ये है इस सवाल का निचोड़। चार युग्म यहाँ पे संभव है उन संख्याओं के जिनका HCF तेरह आएगा और जिनका मल्टीपल ग्यारह हजार आठ सौ तीस आएगा। मैं आशा करता हूं ये चीज आपको समझ में आई होगी। अगला सवाल कह रहा है कि दो संख्याओं का HCF और LCM क्रमशः 48 और 720 है। दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पांच है, तो बड़ी संख्या क्या होगी दोस्तों? ठीक है भाई, तो एक सिंपल सी, पहले तो आप यहां पे ऑप्शन पे जाइए। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन आपको दे रखा है, ऑप्शन ए है भाई 280, ऑप्शन बी आपको दे रखा है 240, ऑप्शन सी आपको दे रखा है, सॉरी ऑप्शन बी आपको दे रखा है 360, ऑप्शन सी आपको दे रखा है 240 और ऑप्शन डी आपको दे रखा है 300। और इनका जो HCF बताया है दोस्तों, HCF क्या है दोस्तों? 48। ठीक है, तो मैंने आपको अभी क्या बताया दोस्तों, HCF का मतलब ये वो संख्या, वो बड़े से बड़ा फैक्टर जो छोटी संख्या को भी पूरा पूरा काटेगा और वो बड़ी संख्या को भी पूरा पूरा काटेगा। यस और नो। HCF का मतलब वो नंबर जो दी हुई संख्याओं को पूरा पूरा काटेगा। तो यहां पे HCF दे रखा है 48 और बड़ी संख्या आपसे पूछे तो बड़ी संख्या इन चार ऑप्शन में से कोई सी भी हो सकती है, लेकिन वो होगी संख्या, वो होगी जो 48 से पूरा पूरा भाग जाएगी। तो क्या 48 300 को पूरा पूरा भाग जाता है? भाई नहीं जाता। क्या 48 का 360 में पूरा पूरा भाग जाता है? नहीं जाता। 48 में दो सौ अस्सी में पूरा पूरा भाग जाता है? नहीं जाता। 48 गुणा में 5 करेंगे तो आपका सी ऑप्शन आ जाएगा, यानी संख्या यही है। ठीक है दोस्तों, और दूसरा HCF आपको यहां पे 48 दे रखा है और दोस्तों रेशियो पता है क्या दे रखा है आपको? रेशियो दे रखा है चार अनुपात पांच। संख्याओं का जो रेशियो दे रखा है दोस्तों तीन अनुपात पांच, रेशियो दे रखा है तीन अनुपात पांच। और मैंने आपको बताया दोस्तों कि संख्याएं क्या होंगी आपसे पूछो मैं, संख्या क्या होंगी, तो 48 एक्स और 48 वाई। अगर इनका आप एसओ रेशियो निकालेंगे दोस्तों तो इनका रेशियो निकल के आएगा 48 एक्स अनुपात 48 है, तो 48 तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या दोस्तों, एक्स इंटू यानी एक्स रेशियो वाई। दोस्तों मैंने आपको इस कंसेप्ट स्वरूप में बता दिया, ठीक है। अभी हमने कंसेप्ट डिस्कस किया था, वही ये चीज दिखी थी कि अगर दो संख्याएं एच एक्स और एच वाई हैं तो इनका जो रेशियो निकल के आएगा एक्स और वाई, यानी इन्हीं को प्राइम नंबर के बराबर निकल के आएगा। तो यहां से आप डायरेक्ट वैल्यू पुटअप करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। पहली अगर छोटी संख्या पूछे दोस्तों तो 48 गुणा में कितना रख देंगे भाई, तीन, तीन तो ये आ जाएगी छोटी संख्या, बड़ी संख्या तो 48 गुणा में 5, तो ये आ जाएगा 240, ये है बड़ी संख्या, और छोटी संख्या तीन अट्ठे चौबीस अल्पाई दो एक सौ चौवालीस, ये छोटी संख्या ये बड़ी संख्या है दोस्तों, डायरेक्ट आप कर सकते हो। और सीधा बिना पेन पेपर करना है तो 48 का भाजकता का नियम चेक करेंगे, 240 आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो सवाल बहुत आसान है, लेकिन कंसेप्ट मांग रहे हैं, थोड़ा सा आपको ध्यान से इन सवालों को करना होता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इतना ही कहना चाहूंगा कि अगर आपको ये समझ में आ रहा है, आपको अच्छा लग रहा है, आपको लगता है कि यस आपकी मैथ यहाँ से इंप्रूवमेंट हो सकती है, तो आपको यहाँ पे इस BATCH में एडमिशन लेना चाहिए। 20 अप्रैल इसकी Last Date है एडमिशन की, ठीक है। तो 20 अप्रैल को रात को 9 बजे तक आप अपनी पेमेंट करवा के, पेमेंट आपको nine four six eight one six four seven four two इस नंबर पर Phone pay से करनी है। अगर आपके पास Phone pay नहीं है तो किसी फ्रेंड, किसी रिलेटिव या किसी साइबर कैफे वाले से पेमेंट करवा के पेमेंट का स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे व्हाट्सएप आप हमें करेंगे दोस्तों, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो ही आपको एडमिशन लेना है, नहीं तो कोई आवश्यकता नहीं है। फीस इसकी ग्यारह सौ रुपये है, तीन महीने का कोर्स है, यानी जनरली आपको दो सब्जेक्ट यहाँ पे मिल रहे हैं, मैथ और REASONING. तो अगर महीने का देखा जाए तो लगभग 340 से 350 के आसपास आपका पड़ता है। तीन महीने का कोर्स है, ग्यारह सौ रुपये फीस बिल्कुल जेन्युइन है, लॉजिकल है, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको BATCH में एडमिशन लेना है, आपको समझ में आ रहा है, तो हम इसी प्रकार से आगे बढ़ाएंगे, आपको मैथ आपका बहुत ही शानदार हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको समझ में आ रहा है तो आपको एडमिशन लेना चाहिए, ठीक है। आप आज ही आ सकते हैं, क्लास ऑलरेडी चल रही है, ठीक है दोस्तों। आइए अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है दोस्तों कि दो संख्याओं का अनुपात नौ अनुपात ग्यारह है और HCF अठारह है तो एलसीएम क्या होगा? अगर दो संख्याओं का अनुपात नौ अनुपात ग्यारह है तथा HCF अगर 18 है तो उनका एलसीएम क्या होगा। दोस्तों मैंने आपको बताया कि अगर दो संख्याओं का HCF मान लीजिए एच है तो संख्या क्या होंगी दोस्तों, एच एक्स और एच वाई। अब मैंने आपको इनका एलसीएम निकालने के लिए कहा भाई, तो एलसीएम क्या होगा? आप कहेंगे सर एच तो दोनों जगह मौजूद है, वो तो कॉमन फैक्टर है, तो एच तो हम यहाँ पे लिखेंगे लिखेंगे गुणा में क्या कर देंगे, एक्स गुणा में वाई कर देंगे, तो ये इनका एलसीएम आ जाएगा। ये मैंने आपको कंसेप्ट अभी अभी बताया था, आपने देख लिया होगा। तो यहाँ पे HCF दे रखा है दोस्तों कितना भाई, HCF आपको दिया हुआ है 18 और संख्याओं का जो रेशियो दे रखा है वो दे रखा है नौ अनुपात ग्यारह। अच्छा ये रेशियो क्या है दोस्तों, ये एक्स और वाई तो है, यानी ये आपस में को प्राइम ही तो है, तो अगर इनका एलसीएम निकालेंगे तो 18 गुणा में 9 गुणा में 11, ठीक है दोस्तों, तो नौ अंठे बहत्तर, बहत्तर गुणा में एक बराबर दो आएगा, यानी वो आंसर आएगा जिसका इकाई अंक दो होगा। तो इस सवाल का आंसर आ जाएगा सत्रह सौ बयासी। ठीक है दोस्तों, तो सत्रह सौ बयासी इन संख्याओं का एलसीएम निकल के आ जाता है। सिंपल सा सवाल है, ठीक है भाई। और यही सवाल आपके एग्जाम में आते हैं तो हम घबरा जाते हैं क्योंकि हमें कंसेप्ट नहीं पता होता। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल दे रखा है कि दो संख्याओं का अनुपात नौ अनुपात चौदह है और उनका एलसीएम एक हजार आठ है, तो संख्याएं क्या होंगी? पहली चीज तो ये दोस्तों कि दो संख्याओं का अनुपात क्या दे रखा है दोस्तों, नौ अनुपात चौदह और उनका एलसीएम एक हजार आठ है। ठीक है भाई, तो इस सवाल को आप डायरेक्ट भी कर सकते हो और इन सव-, इन सवालों को आप लॉजिकल भी कर सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पे डायरेक्ट बताऊंगा, लॉजिकल तो हमने बहुत सारे कर लिए, अब डायरेक्ट देखिए। देखिए भाई, सबसे पहले ऑप्शन देखें दोस्तों, तो तिरसठ और अट्ठानवे, ऑप्शन भी दे रखा है बहत्तर और एक सौ बारह, ऑप्शन सी दे रखा है आपको इक्यासी और एक सौ छब्बीस, इक्यासी और एक सौ छब्बीस, ऑप्शन डी दे रखा है चौवन और एक सौ पाँच, और यहाँ पे एलसीएम संख्याओं का एलसीएम दे रखा है एक हजार आठ दोस्तों। ठीक है दोस्तों, पहली चीज संख्याओं का जो रेशियो दे रखा है दोस्तों वो दे रखा है नौ अनुपात चौदह दोस्तों। ठीक है, नौ अनुपात चौदह। तो देखिए ऑप्शन में देखें तो सबसे पहले ऑप्शन में भी ये रेशियो नौ अनुपात चौदह होना चाहिए। तो नौ अनुपात चौदह करेंगे दोस्तों तो क्या है यहाँ पे नौ अनुपात चौदह का रेशियो छह नीम चौवन, छह कम छह, ये तो कटता ही नहीं यहाँ पे, तो ये तो ऑप्शन एलिमिनेट हो गया दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे देखिए आठ नीम बहत्तर, आठ एकम आठ, आठ चौक बत्तीस, यहाँ पे नौ नीम इक्यासी, नौ एकम नौ चौक छत्तीस, सात ने नौ सात तिरसठ, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह। ठीक है, यहाँ पे तिरसठ देखें तो दोस्तों नौ सात तिरसठ और नौ एकम नौ जीरो, यहाँ भी नौ अनुपात चौदह का ऑप्शन, अच्छा सॉरी सॉरी नौ से सात से कट जाएगा, सात नहीं तिरसठ, सात से, बिल्कुल यहां भी है तिरसठ और अनुपात अठारह, अठानवे। ठीक है दोस्तों, यानी आपने केवल रेशियो चेक किया और आपने ऑप्शन डी एलिमिनेट कर दिया। अब यहां पे ध्यान से देखिए दोस्तों, इन संख्याओं का एलसीएम क्या दे रखा है दोस्तों, एक हजार आठ। एक हजार आठ है, ये आठ से पूरा पूरा भाग जाता है। आठ से भाग जाने का मतलब क्या है कि आखिरी के तीन नंबर, किसी भी संख्या के आखिरी के तीन नंबर आठ से डिवाइड होने चाहिए। ठीक है, चार के लिए आखिरी के दो नंबर, दो के लिए आखिरी का एक नंबर, और आठ के लिए आखिरी के तीन नंबर, सोलह के लिए आखिरी के चार नंबर, बत्तीस के लिए आखिरी के पांच नंबर। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो आखिरी के तीन नंबर आप यहां पे देख पा रहे हैं कि आठ से पूरा पूरा डिवाइड होता है। तो इससे आप कहेंगे सर इस बात का क्या फैक्ट है? अगर दोस्तों एलसीएम में भाई एक हजार आठ का मतलब है कि संख्या बनी होगी, किसी न किसी प्रकार से यहां पे आठ आया होगा। ठीक है, आठ एक आठ आठ से एक सौ सोलह गुणा में आठ करेंगे तभी तो आपका एक हजार आठ आया होगा। यानी अगर एलसीएम में आपका आठ मौजूद है, एलसीएम में आठ मौजूद है तो संख्याओं में भी आठ मौजूद होना चाहिए, तभी तो आपका ये एक हजार आठ आएगा। अगर संख्याओं में ही आठ नहीं है तो क्या एलसीएम में आठ आ पाएगा? नहीं आ पाएगा, ये ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे आठ चेक करते हैं कि कौन कौन सी संख्याओं में आठ मौजूद है। यानी आठ मौजूद होने का मतलब है कि वो संख्याएं आठ से भी डिवाइड होनी चाहिए, कम से कम एक संख्या तो आठ से डिवाइड होनी चाहिए दोस्तों। तो यहां पे देखें तो इक्यासी एक सौ छब्बीस, इक्यासी आठ से पूरा पूरा भाग नहीं जाती, एक सौ छब्बीस से ये भी आठ से पूरा पूरा भाग है नहीं जाती। तिरसठ अठानवे, ना तो तिरसठ अठानवे से भाग जाती, यानी ना तो तिरसठ आठ से भाग जाती, ना ही अट्ठानवे आठ से पूरा पूरा भाग जाती, यानी ये भी आपका आंसर नहीं है। बहत्तर और एक सौ सोलह, तो आठ नहीं बहत्तर होते हैं और एक सौ बारह को आठ से भाग देंगे तो आठ एक कम आठ, आठ चौक बत्तीस। ठीक है दोस्तों, यानी यही वो संख्या है जिनमें आठ मौजूद है, तो आपका आंसर भी क्या होगा, यही ऑप्शन होगा बहत्तर और एक सौ बारह। ठीक है दोस्तों, ये वो दो संख्याएं हैं जिनका रेशियो नौ अनुपात चौदह है और एलसीएम एक हजार आठ है दोस्तों। ठीक है, तो इन सवालों को हम डायरेक्ट भी कर रहे होंगे, थोड़ा थोड़ा कॉमन सेंस का प्रयोग करते हुए आप सवालों को डायरेक्ट पुटअप कर सकते हो दोस्तों। ठीक है, अगला सवाल लेते हैं, क्योंकि मैंने आपको जो फैक्ट बताया, जो कंसेप्ट बताया, उसमें मैंने आपको बताया जो फैक्टर है, जो कॉमन फैक्टर है वो आपका एलसीएम में भी मौजूद रहेगा, वो आपका संख्याओं के जोड़ में भी मौजूद रहेगा, वो संख्याओं के सब्ट्रैक्शन में मौजूद रहेगा, और वो संख्याओं के रेशियो में निकालने पर वो जो कॉमन फैक्टर है वही निकल के आता है दोस्तों। ठीक है, ये हमने देख लिया है। अगला सवाल लेते हैं, यदि दो संख्याएं छह अनुपात ग्यारह के अनुपात में है तथा उनका एचसीएफ अट्ठाईस है तो संख्याओं का योग क्या होगा? ठीक है दोस्तों, ये आपसे पूछा है।
तो देखिए संख्याओं का योग पूछा है, तो मैंने क्या बताया आपको दोस्तों कि संख्याओं का अगर योग है तो उसमें भी फैक्टर का यानी जो कॉमन फैक्टर उसका मौजूद होना जरूरी है। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे आप चाहो तो डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, ठीक है, या फिर देखिए ऑप्शन देखिए यहां पे ऑप्शन है 420, ऑप्शन बी है 448, ऑप्शन सी है यहां पे तीन सौ बानवे, ऑप्शन डी है यहां पे चार सौ छिहत्तर। HCF दिया हुआ है, HCF कितना है दोस्तों 28, और संख्याओं का रेशियो आपको दे रखा है छह अनुपात ग्यारह। तो देखिए दोस्तों अगर संख्याओं का HCF, HCF का मतलब दोस्तों कॉमन फैक्टर है, तो मैंने आपको बताया कॉमन फैक्टर संख्याओं के एडिशन में भी मौजूद रहेगा, संख्याओं के सब्ट्रैक्शन में भी, संख्याओं के मल्टीपल में भी मौजूद रहेगा। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर HCF आपका 28 है तो ये संख्याओं के जोड़ में भी शामिल होगा। और हमसे सवाल में पूछा गया है सवालों का संख्याओं का योग क्या होगा, यानी इस योग में भी इस 28 का मौजूद होना जरूरी है। तो या तो आप 28 का भाजकता का नियम चेक करके सवाल को एलिमिनेट कर सकते हैं, जैसे पिछले सवाल में हमने 8 का नियम चेक किया था। बात आ गई समझ में? 28 संख्याओं का फैक्टर है कॉमन और वो भी हाईएस्ट, इसका मतलब 28 है वो संख्याओं के योग में भी शामिल होगा, योग में भी मिलना जरूरी है। तो हम 28 का यहाँ पे भाजकता का नियम चेक कर लेंगे, सवाल को ऑप्शन को एलिमिनेट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अगर नहीं होता है उससे तो हम सवाल संख्या निकाल देंगे। तो संख्या क्या आएगी दोस्तों, मैंने आपको बताया संख्याएं, अगर दो संख्याओं का HCF अगर एच है तो संख्याएं होंगी एच एक्स और एच वाई। एक्स और वाई क्या है दोस्तों, ये रेशियो तो है, तो संख्या होगी 28 गुणा में 6 और संख्या होगी 28 गुणा में 11। 28 गुणा में 6 करेंगे, छह अंठ अड़तालीस दोस्तों, बचेगा चार, छह दूनी बारह और चार सोलह दोस्तों, एक सौ अड़सठ। यहाँ पे ग्यारह अंठ अट्ठासी, असल पाई आठ, ग्यारह दूनी बाईस और आठ तीस। ठीक है दोस्तों, तो आठ आठ सोलह छिहत्तर, चार सौ छिहत्तर, ऑप्शन डी सवाल का आंसर आ जाएगा। ठीक है, या तो आप भाजकता का नियम चेक कर लेंगे, और भाजकता का नियम, भाजकता का नियम अगर वो संख्या 28 से भाग जा रही है तो 28 के फैक्टर से भाग जानी चाहिए, 7 से भाग जानी चाहिए, तो यही छिहत्तर माइनस चार, ठीक है, 28 से चेक कर लेंगे, 4 से चेक कर लो, ठीक है, 28 के फैक्टर 2 से चेक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, और फिर भी अगर नहीं आता तो आपको डिटेल मेथड तो मैंने बताया रखा है। ठीक है भाई, अगला सवाल लेते हैं। कह रहा है कि यदि दो संख्याओं का अनुपात पांच अनुपात सात है, उनके LCM व HCF का गुणनफल 12635 है, तो संख्याओं का योगफल क्या होगा। ठीक है दोस्तों, संख्याओं का योगफल क्या होगा। ठीक है भाई, देखिए मैंने माना कि यहां पे HCF नहीं दे रखा, तो मानना HCF बराबर एक्स, तो संख्याएं क्या हो जाएंगी दोस्तों, संख्याएं क्या होंगी, एक हो जाएगी पांच एक्स और एक हो जाएगी सात एक्स। एच एक्स और एच वाई होता है कि नहीं होता, तो पांच एक्स और सात एक्स हो जाएगी। ठीक है, अगर एचसीएफ मैंने एक्स मान लिया तो पहली संख्या होगी पांच एक्स और दूसरी हो जाएगी सात एक्स। दोस्तों कह रहा है कि संख्याओं के एलसीएम और एचसीएफ का गुणा बारह हजार छह सौ पैंतीस के बराबर है। तो मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि पहली संख्या, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर होता है संख्याओं का एलसीएम गुणा में एचसीएफ, यही तो बताया था। और ये दोनों ही बराबर होते हैं एच स्क्वायर एक्स वाई बराबर एच स्क्वायर एक्स वाई, ये भी मैंने आपको बताया था। ठीक है दोस्तों, तो संख्याओं का मल्टीपल देखेंगे तो यह आ जाएगा पांच सात पैंतीस एक्स स्क्वायर बराबर मल्टीपल दे रखा है बारह हजार छह सौ पैंतीस के। ठीक है दोस्तों, बारह हजार छह सौ पैंतीस के एक्स स्क्वायर का मान आएगा यहाँ पे बारह हजार छह सौ पैंतीस बटे पैंतीस। ठीक है दोस्तों, तो पैंतीस तिया एक सौ पाँच, यहाँ पे छः से करेंगे और पैंतीस से कम पैंतीस, यानी एक्स स्क्वायर का मान आ जाएगा यहाँ पे तीन सौ इकसठ। ठीक है दोस्तों, तो x का मान कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन सौ इकसठ का स्क्वायर रूट, तो कितना आ जाएगा दोस्तों उन्नीस। यानी x, x क्या है दोस्तों, संख्याओं का एचसीएफ। संख्याओं का एचसीएफ अगर उन्नीस है तो पहली संख्या होगी उन्नीस गुणा में एक पांच, पहली संख्या, पहली संख्या उन्नीस गुणा में पांच बराबर पिचानवे। दूसरी संख्या बात करें दूसरी संख्या की तो उन्नीस गुणा में सात, उन्नीस सात एक सौ तैतीस। और सवाल में हमसे पूछा क्या है दोस्तों, संख्याओं का योगफल, तो संख्याओं का योगफल क्या हो जाएगा दोस्तों आठ यानी दो सौ अट्ठाईस। संख्याओं का योगफल कितना हो जाएगा दो सौ अट्ठाईस। देखो संख्याओं का एचसीएफ नहीं दे रखा तो हमने मान लिया अभी संख्याओं का एचसीएफ एक्स है। अगर संख्याओं का एचसीएफ अगर एक्स है तो संख्याएं होंगी पांच एक्स और सात एक्स। ठीक है, अब सवाल के अकॉर्डिंग संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है एलसीएम गुणा में एचसीएफ के बराबर। तो संख्याओं गुणा क्या भाई पैंतीस एक्स स्क्वायर आएगा, पांच गुणा में सात एक्स करेंगे तो पांच पैंतीस एक्स स्क्वायर आएगा बराबर है बारह हजार छह सौ पैंतीस के। एक्स स्क्वायर का मान निकालेंगे तीन सौ इकसठ आएगा, एक्स का मान निकालेंगे इक्कीस आएगा। पहली संख्या उन्नीस गुणा में पांच कर देंगे, दूसरी संख्या उन्नीस गुणा में सात कर देंगे, एक सौ तैंतीस, दोनों का जोड़ करेंगे दो सौ अट्ठाईस आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए दोस्तों आज का आखिरी सवाल हम लेते हैं। यहाँ पे कह रहे हैं कि तीन अंकों की दो संख्याओं का एचसीएफ, तीन अंकों की दो संख्याओं का एचसीएफ है तथा एलसीएम क्रमशः तेईस और सात सौ सत्रह है, यानी सत्रह सौ इकहत्तर है, तो उन संख्याओं का योग ज्ञात करें। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको आता है तो वीडियो को यहीं पॉज कीजिए, सोल्व कीजिए, नहीं तो आप समझिए, और अगर आपको समझ में आता है तो बैच में एडमिशन लीजिए दोस्तों। ठीक है, देखिए तीन अंकों की दो संख्याओं का एचसीएफ दे रखा है दोस्तों, तो एचसीएफ अगर मान लीजिए तेईस है तो दोस्तों संख्याएं क्या होंगी? संख्याएं होंगी, आप कहेंगे सर तेईस एक्स और तेईस वाई। अगर दोस्तों मैं एलसीएम निकालना चाहूं तो तेईस तो दोनों जगह कॉमन होगा, तेईस गुणा में एक्स गुणा में वाई करेंगे कि नहीं करेंगे दोस्तों? मैंने आपको कंसेप्ट में बताया तेईस तो कॉमन फैक्टर है तो तेईस तो आ ही जाएगा, गुणा में एक्स गुणा में वाई आएगा, बराबर दे रखा है दोस्तों सत्रह सौ इकहत्तर के, यानी एक्स इंटू वाई आप निकालेंगे तो सत्रह सौ इकहत्तर बटे तेईस करेंगे तो आ जाएगा सेवेंटी सेवन के, यानी एक्स इंटू वाई बराबर सेवेंटी सेवन। अब ऐसी संख्याओं के पेयर बताइए जिनका गुणा करने पर सत्तर आता हो। तो एक तो पेयर बनेगा भाई एक गुणा में सत्तर और एक बनेगा सात गुणा में ग्यारह, इसके अलावा कोई भी पेयर नहीं बनेगा कि जिनका गुणा, जिनका गुणा यानी जिनका गुणा करने पर सत्तर आता हो, दो इस पेयर बनेंगे। अब देखो दोस्तों संख्याएं कह रहा है कि दोनों ही संख्याएं तीन तीन के अंकों की होनी चाहिए। पहली संख्या भी तीन अंकों में होनी चाहिए, एक दो तीन अंक, और जो दूसरी संख्या है वो भी तीन अंकों में आपसे पूछी गई है, ये भी तीन अंकों में होनी चाहिए, यानी तीन तीन अंकों की संख्या होनी चाहिए, पहला अंक दूसरा अंक तीसरा अंक, पहला अंक दूसरा और तीसरा अंक। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अगर मैं दोस्तों यहां पे संख्याएं निकालना चाहूं तो आपको पता है x का मान कितना है भाई एक, y का मान कितना है सत्तर। अगर ये वैल्यू हम पुटअप करेंगे, x की जगह एक रखें, y की जगह सत्तर रखेंगे, तो ये तो संख्या आएगी दो अंकों में, और तेईस गुणा में सत्तर करेंगे तो दोस्तों ये संख्या चली जाएगी चार अंकों में। बात आ रही समझ में? और हमें दोनों ही संख्याएं तीन तीन अंकों में चाहिए, तो इसका मतलब ये आपका आंसर नहीं हो सकता, यानी ये वैल्यू आप पुटअप नहीं कर सकते। तो आप कौन सी वैल्यू पुटअप करेंगे दोस्तों, सात और ग्यारह की। X की जगह हम सात रखेंगे और y की जगह हम ग्यारह रखेंगे। तो x की जगह सात रखेंगे तो दोस्तों तेईस गुणा में सात आएगा, पहली संख्या आ जाएगी तेईस गुणा में सात, सात या इक्कीस, असल पाई दो, सात दूनी चौदह और दो सोलह। पहली संख्या एक सौ इकसठ तीन अंकों में है, पहली संख्या एक सौ इकसठ आ जाएगी। दूसरी संख्या की बात करें दोस्तों तो दूसरी संख्या आ जाएगी तेईस गुणा में ग्यारह, और तेईस गुणा में ग्यारह होता है ग्यारह तिया तैतीस, असल पाई तीन, ग्यारह दूनी बाईस और तीन पच्चीस दोस्तों। यानी पहली संख्या आ जाएगी एक सौ इकसठ, ये भी तीन अंकों में है, और दूसरी संख्या आ जाएगी दो सौ तिरपन, ये भी तीन अंकों में है। ठीक है दोस्तों, क्या किया है, तीन अंकों की दो संख्याएं हैं, उनका एचसीएफ तेईस है, तो संख्या क्या हो जाएंगी दोस्तों तेईस एक्स और तेईस वाई। एलसीएम निकालेंगे तो कॉमन फैक्टर तो लेंगे लेंगे, इसके अलावा x गुणा में y आएगा, एक्स वाई सत्रह सौ इकहत्तर बटे तेईस बराबर सत्रह जाएगा। ऐसी दो संख्याओं के पेयर देखिए जिनका गुणा करने पर सत्रह आता हो, तो दो ही पेयर बढ़ेंगे, या तो एक गुणा में सत्तर या सात गुणा में ग्यारह। एक और सत्तर रखने पर आपकी संख्या या तो दो अंकों में रहेंगी या चार अंकों में। हमें दोनों ही संख्याएं तीन तीन अंकों में चाहिए, इसलिए हमने सात और ग्यारह की वैल्यू पुटअप करी, x की जगह सात, y की जगह ग्यारह, तो संख्या आ जाएंगी एक सौ इकसठ और दो सौ तिरपन।
अब संख्याओं का योग आपसे पूछा है तो संख्याओं का योग आप निकाल देंगे, तीन और एक चार, छः और पाँच ग्यारह और चार सौ चौदह, संख्याओं का योग आ जाएगा चार सौ चौदह दोस्तों। ठीक है, तो ये था हमारा पार्ट, एक पार्ट और आएगा अब LCM HCF का जो आखिरी पार्ट होगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको समझ में आ रहा है तो आपको बैच में एडमिशन लेना चाहिए, जो कि 20 अप्रैल तक हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं, आप एडमिशन ले सकते हैं। धन्यवाद।